अब हाई अभी आपको शुरू की है नहीं तो शुरुआ है ओज पढ़ेगी आनगतल पर पिंद का घर्षण ये कोई आनगतल है दुर्थी टैपों पर जुखा गए और इसको कोई कोई पिंदियन है जिसका च्थैतिक बल्यक लगना है कि विपली दिसा में घर्षण बल यक् अगर इसको इधर लगा रहे हैं तो गश्मक लगोगा जट की इसापकर ये डिपेंड है तो दिया पन पर है आर है आर इकोल यांदी कॉस्टीटा बैलन्स होगा और एंटी सांदीटा नीचे की होगा दो कंडिशन इसमें बनेगी जब पिंद नीचे की और आ रहा हो आने जब नीचे की अगर करेगा तो एंगी सांदीटा येक्टी से अदिप होगा इसकी एंगी सांदीटा में से येक्टी गटा देने हैं और इससे का में अब जानते हैं कि येक्टी इस पोर्टनल आर और आर इकोल है मैं म्क कॉस धुल कोले म्क कॉस धटा येक्ट अपर इस से धर को Chelsea की और म्क कॉस धर को डास करगे सिल्ग कोले मिन थाज टा करें नीचे की सHYक्टा येक्टा येक्टा येक्टी इस क componятся है एकोले में दूसरा एकोल है एकोल है यूद के mg पॉस दीटा दोनों स्मेंकों को गिला दिया एं एक और वो से mg साइं दीटा माईनस मीव के म्विच पॉस दीटा एकोल है यह हम दो मतब केंस्ट हो जाएगा जी साइंग दीटा माइनस मिल के जी भी कामल ने लिए मिल के बास दीटा एक्वल के इस पतार से जब पिंट नीजी को उदर देरेगा तो बादा भी तोरा भाद की स्कॉल के जी क्या देरेगी इस पास्वे से ज़िए को रहा आपको बालू को जाएगा इसका उडियो अप्लोग गट के तीनम में में यूज़ करके जहां पर दूश का आइंड करना होगा उड़ा फिक जब पिंट उपर की ओजा रहा हूँ जब पिंट उपर की ओड जा रहा हूँ तब इसमें क्या होगा ये प्तम हो जाएगा अब तब मुलोग प्तम के में से एंड नी साइन की ता को बढ़ा लागा और ये प्तम ही होगा अब तब यहां हो जाएगा मुल के एंड जी पॉस तेटा एंड जी साइन तेटा इक पॉल है में अब यहां पर जी कामल लें मुल के पॉस तेटा माइन साइन तेटा इक पॉल की यह से एंड जी जाएगा अब हमारा लोग अंगला बन गया पाड़ावी तवरण ए बराबर जी रेगेट की इंड इसके पॉल सीटा माइन साइन साइन सीटा अब इसमें पहलों को पूट करके हम लोग तौरण ग्यांतरे में इस तौरण का उपयोग गर्द के परखम दियर दियर के समय पर मेरा पर उसको जैसा मैंट करना होगा हम साल कर लें इस प्रकार सी घर्षन का चेप्टर हो गया पूल अब हम लोग इसके बात पढ़ेंगे सर्कुलर मोशन करेप्टर करा बत्र हे से तौरण करेंगे बान यकट सूआ बहा है इस पूल नहीं है जप हम लigma करेंगे यहा है जैसो किस छ 하지 उत्र प्रीप मेंवाब कर दो बएबrän Jobs गबैब रोग मेंजर रहा है ब्रुद्टी करते है यहां सेर्कन है पर्पिकाल यह सर्कुलर मोशन सर्कुलर मोशन का मुशलर है तो इस सर्कल है सर्कल और इस तेर में क्या डिफ्रेंट समचे पाले हैं सर्कुलर में सेंट्र डिफ्रेंट होता है और सेंट्र से रेडियस इसकी चात्रों के समाग होगी और सर्कुलर में एरिया होगा वाइल नहीं होगा अगर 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 हम इस पेर में इस पेर में सेंट्र डिफ्रेंट नहीं होता है रेडियस चारों तर समान नहीं होती है इसमें एरिया वालों दोह होता है यह त्रीडी है और यह त्रीडी है अगर यह देखना है कि किस प्रकार का मोशन है सर्कल में मोशन दो प्रकार के होगी एक और जेंटल इस दुसरा वर्टिकल सर्कुलर मोशन में दो प्रकार के होगी ौपि आग और यठ्टी वस्षडन मोशन स्थाटिस क्थित्य प्रकार इसरा है वर्टिकल सर्कुलर मोशन पुर्दवागर पुर्तिये गर्द पुर्दवी के धराकल के समांतर अध्वच हैति इस्थिटियों में जब कोई विड्राश क photographed करता है उसको ऐस्ष्थि पुर्ति पुर्द करते हैं जैसे सैलिंग पैड है इस है ति पुर्ति कर रही है को शक्री है वो अच फिर पुर्ति कर रही है फिर वर्टिकल सर्फूरल मोशन में जब कोई पिंड पृत्वी के धरातल के लंबवत या उर्दवारदर गद करती है तो उसको उर्दवारदर पृति गद कहते हैं जैसे टेवल फैन टेवल फैन उर्दवारदर पृति गद कर रहा है साइकी मोटर साइकी कार इत्यात की जो पहिये हैं यह उर्दवारदर पृति गद कर रहे है तो किस उर्दवारदर पृति गदी में वेग अमेशा बदलता चला जाएगा हम लोग सबसे पहले पढ़ेंगे 36 पृतिगत 36 पृतिगत में पहले भी होगी एक समान पृतिगत एक समान पृतिगत पृतिगत जब कोई पिन किसी पृतिगत पृतिगत करता है और उसकी चाल उनियत होती है चाल क्या होती है उनियत होती है उसको हम एक समान पृतिगत कहते हैं चाल नियत होने से चाल का परिवरतन सुनने होता कि उसन करी बात पूछा गया है कि पृतिगत में क्या नियत है तो यहां पर चाल नियत है जब की पे बदलता रहता है एक समान पृतिगत का मतलब हुआ कि जब पृतिगत कर रहा है तो उसकी चाल नियत होती है उसकी चाल नियत होने से इसको हम एक समान पृतिगत कहते हैं अब एक समान पृतिगत में चाल परिवरतन क्या होता है सुन्दव अब इसके लिए हम सो वेग देना है सबसे पहले लोग परें इसमें पूरी इसका आपान पृतिगत कहते हैं पृतिगत कहते हैं पृतिगत कहते हैं कोणी इस्थापन का मकलब है जैसे हम लोग रेखी इस्थापन पढ़ते हैं एक बिन्द से दूसरे बिन्द की बीज में लंबाई का अंतर आता है वो रेखी इस्थापन क्या लाता है ठीक वैसे व्रतिपत पर कोई पृतिगत कर रहा है उसमें कोण परिवारत आये एक आंत चाप वाड़ा केंदर पर अंतरी कोण को कोणी इस्थापन कहते हैं क्या कहते हैं कोणी इस्थापन इंग्यूलर डिश्थापन कोणी इस्थापन डेटा थी ताइप वल चाप बटे त्रिज्ज्ज्या जैसे हम लोग पढ़ते हैं कोण बराबर चाप बटे त्रिज्ज्या ऐसे कोणी इस्थापन कम पर कोण समझेगे चांप इसमें डेल्टा इसले लिया है फिज्जा आ ले लिया है ठिक ये फार्मुला को पर गया है पूरी विस्थापन का मात्रक देख लिए मात्रक में रहाए यहां डेल्टर और रीचे डेल्टर कैंसेल कोई मात्रक में लिए लेकिन इसका पूरेल मात्रक है रेडियन रेडियन आने पोरी भी स्थापन का मात्र का आपको रेडियन मिलेगा इस रेडियन से आम लोग यहां माप करेंगी माल लिखिये पूरा एक चक्र को इस भृतिकत कर रहा है पूरी एक चक्र के लिए जो हम चलेंगी वो परीद होगी परीद होता है पाई पुड़े प्यास प्यास गराबा होता है तुवार इसलिए बेल्टा इस गराबा अब लिखिने पूपाईया अब पूरी पिस्थापन अब तो लेना है बेल्टा ठीकर इक वाई तूपाईयार अपान आर आर से आप कैसे लिखिने तूपाईयार रेडियन जब पाई के टर्म में पून होगा तो बहर रेडियन जाए इपने समक्षप्ते हैं पूरी पिस्थापन अधिक्तम फूपाईयार रेडियन होता है इसी पूरी पिस्थापन को आपको संतलपूर के नाम से नियाने हैं संतलपूर अर्था संतलपूर का अधितम मान क्या होगा 2 पाई रेडियन पाई का मान अगर हम आने तें एक सोब सियंस 2 पाई का रगर 370 होजए 300 साथनस आने एक बिंद पर 300 साथनस का पूर बनेगा इस प्रदार से पूरी विस्थापना को डेल्टा धीटा एक्वल डेल्टा एस बाई आर पढ़ेगी अब जब पूरी विस्थापना गया तोस में हम लोग पढ़ेगी पूरी वेगल पूरी वेग एंगुलर विलोश्टी अपर पर पूरी गर्द करते हुए एक आम समय में जितना पूरी विस्थापन होगा उसे हम पूरी वेग कहेंगे इसको उमेगला से जिनूर करेंगी और यह वजाएगा डेल्टा थीटा वाई डेल्टा टी दूसरी वासा में कहेंगे कोडी विस्थापन की दर्पो कोडी वेग कहते इसको अगर इंटर्टील के मुद में देखेंगे तो दीटी वाई दीटी विली सकते हैं अपोरी वेग वामाद्रक रेल्यन तती जिसेकंड ओगा दीटी विली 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 वन अपान टी पढ़ें, it means, n power 0, l power 0, t inverse. अब t inverse आपधित अभी मात रख है, इसलिए इसका दूसरा नाम, हम पूरी आपधित भी रख सकते हैं. पूरी आपधित अव्हा पूरी वेग कभी हम आपधित अव्हा पूरी वेग के चगभए है, आप आप गवरा जाते हैं. यहां पूरी आपने तब पूरी वेग तो चों बेती हैं अब हमको पूरी वेग और रेथी वेग में संबंध अस्थापिक करना है कूरी वेग और रेथी वेग में संबंध अबस्की एंग डेल्टा थीटा एकोल डेल्टा यसमाई आज प्राइए कूर बरावर च्यांपटे त्रत्या देल्टा टी से आग देने पर डेल्टा थीटा यसमाई डेल्टा टी वाद पाला अभे भी आपको पढ़ें है? डेलता थीता तेलिक लिटर्टी को उनेगा, ओरी वे, एल्टा इसमें लिटर्टी को पढ़ें में रेखी वे, बटे यार, वीक को लो जाएगा, उनेगा इन्टु आग, रेखी वे, गराबर ओरी वे, गुले प्रिज्या, रेखी वे, बराबर ओरी गुले प्रिज्या, अब इस पतार से, अगर हम वे, टर्टी में देखें, सदिश भूप, पिर जाएगा, वीक को लेगा असार, अगर सदिश भूप इसका पूछे, तो वहाँ पर, वीक को लो ओमेगा इन्टू, आर पढ़ेंगे, जहां ओमेगा इक्वाल, डेल्टा जीदा परे डेल्टा टी पढ़ रहे हैं, दीदा परे डेल्टी पढ़ रहे हैं, इसी को गरपढ़ लें, पूप पाई वाई कैप्रिल्टी, पूरा एक चक्र चलने के, पोरी भिष्थापन पूप आई रेडियल है, और एक चक्र पूरा करने में जो समय लगा, उसको हम आवर्द काल करेंगे, पूप आई वाई टी हो गया, इसी को गरपढ़ लोग लिखनेंगे, पूप आई यन, यन आवर्दी है, चक्रों की संख्या है, और टी आवर्द काल है, ओमेगा के लिए इतने ट्रम हम यूज़ का सकते, जैसे जानपल में देखिए, यह जानपल में देखिए, जैसे ट्रम हम यूज़ का लिए यूज़ का लिए यूज़ का सकते, बारसो बटे, बारसो चक्र, प्रत्ती मिनट, हम इसकी बैलू प्रत्ती सेकेंड क्या तरना है, बारसो बटे साथ कर देंगे, यह जाएगा आपका 20, चक्र यूज़ प्रतिस सेकेंड, यार का मांग फाइट सेंटिमीटर, वी को रो जायागा आर ओमेगा, पाइट बुरेच चालिस पाइट, सेंटिमीटर पूटि सेकंड, तो सबसे पहले लोग यह जाते रेंगे, यह के साथ में आर दिया हो, तो वी बराबर आर ओमेगा रख करके इसका हम उड़ा कर लेंगे, दूसरा एक जांपल आएगा, लगा रही है, तो एक चक्तर के लिए हमको भोडी में ज्यार चरना है, तुट पाई बाई प्लिए, तुट पाई, सेकंड वाले सुज़र एक चक्तर चलेंगे, तो साथ सेकंड चलेंगे, इतना साथ सेकंड, अगो पाई बाई, 30 radian 50 second आप कमाने आप या है 2 cm V इकोल आप में आप में 2 इंटो 5 इंट 30 cm 50 second 5 इंट 15 cm 50 second इस प्रकार से N और T से हम लोग omega find करेंगे omega के साथ में V को find करेंगे अब सेश इसका भाग अगले दिन लोग पढ़ेंगे कल आप लोग को ब्रेकी वेग, फोनिग वेग आवर काल आवर काल का मतलब है पूरा एक ब्रित चलने में एक चक्रा चलने में जितना समय रखता है उसको हम आवर काल कहते हैं आवर काल को आवर काल की दिन लोग करते हैं आवर का मतला है एक सेकेंड में ये लिए चक्रों की संथ्या एक सेकेंड में ये लिए कंपणों की संथ्या को आवर कहते हैं और ये निक्पर होता है वान अपांटी ठीक यहां पर आवर काल की आएगा आप इस भी आसकता है अगर चक्र प्रसकेंड आसकता है इस अप्तर इसमें आते रहेंगी और इनकों लोग याद करके नेक्स देज पढ़ेंगी इसको मुक्तल अप्तर पढ़ेंगी सेंटिप्टल एक्सलेशन और इसकों सिख यहां प्रसकेंड